लव को किस तरह जिहाद में बदला जा सकता है इसका एक वाक्या कानपुर में देखने को मिल रहा है कानपुर के शालिनी आदव धर्मांतरन मामने एक सवाल उठा था कि ये लव है या जिहाद जिसका सटीक जवाब अब मिलता नजर आ रहा है प्यार में पागल होकर घर परिवार धर्म छोड़कर गई शालिनी के होश अब धिकाने आने लगे हैं भैर हिंदू पती और ससुराल में अपने साथ हो रही दरिंदिगी के खिलाव अब वो आवास उठाने लगी शालिनी की मा सत्रूपा यादव ने ये दावा किया है कि एक दिन उनके पास बेटी का फोन आया था जिसमें वो रो रो कर अपने साथ हो रही दरिंदिगी को बयान कर रहे हैं मा के अनुसार शालिनी ने फोन पर कहा कि मुझे बचा लो ये लोग मुझे टॉर्चर कर रहे हैं इन्होंने मेरे सारे पैसे चीए आपको बताएं कि ये पूरा मामला 29 जून का जब शालिनी यादव अपने घर से पेपर देने ने की लेकिन वापस लॉट कर नहीं है फिर आया उसका एक वीडियो गुरु वार को वाइरल हुए इस वीडियो में शालिनी यादव अफिजाफ फातिमा बन चीए वीडियो में वो साथ कहदी नजर आ रही थी कि इसने फैजल नाम के यूवत के साथ अपने मर्जी से निकाह कर लिए और अब वो शालिनी नहीं परिवार का आरोप है कि फैजल ने उनकी बेटी को बहला फुसला कर घर से भगाया है बेटी अपने साथ दस लाख उपए भी लेकर की गई है हम आपको बताएं कि कानपुर में लव जहाद के मामले दिन बदिन बढ़ते जा रहे हैं और ये सभी मामले कहीं न तहीं जूरी कॉलोनी से जाकर जुडते हैं इसी तरह के दो और मामलों पर नज़र डालते हैं कल्यानपुर में दो जुलाई के दो सगी बहनों को शाहरुक और उसका बेटा खली भगा कर ले जाते हैं वो दोनों ही कहा के रहने वाले हैं लाल जूरी कॉलोनी के तीसरा मामला पनकी रतनपुर कॉलोनी का है जहां पर दो बहनों को एक आदमी जिसका नाम है महम्मद यासिन वो अपने देम जाल में फसाता है लेकिन लड़कियों को भगान नहीं पार रहा है और वो व्यक्ति भी कहा करेने वाला है जूही लाल कॉलोनी सूत्रों का दावा है कि यदि पुलिस जाज करे तो इस साल ऐसे मामलों करीब एक दरजन आरोपी जूही लाल कॉलोनी के ही मिले आरोप लगाया जा रहा है कि इस कॉलोनी में लग जहाद के लिए पकाईदा एक ट्रेनिंग कैम भी चल रहा है आपको बताएं कि आई जी मोहित अगरवाल ने फिजा के पूरे मामले में कहा है कि एक ही शेत्र में यदि इतने मामले में है कि ये विशेय का फीर कर दो